Hello friend, welcome to my YouTube channel online school. दोस्तों, आज हम माइक्रो टीचिंग लेसन प्लान के अंतर्गत व्याख्या कौशल या व्याख्यान कौशल के बारे में बात करेंगे। जैसे कि कौशल से ही मालूम है, इसमें आपको सबसे पहले व्याख्या करना पड़ता है और उसके बाद हम बच्चों से क्वेश्चन करते हैं। इसमें सबसे पहले आप जो प्रारंभिक कार्य है उसको करेंगे, विद्यालय का नाम लिखेंगे अपने, फिर छात्र अध्यापक का नाम लिखेंगे, उसके बाद दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि का एक खाका खींचेंगे। उसमें पूरा बायोडाटा भरेंगे, आप किस कक्षा को पढ़ा रहे हैं, किस पीरियड में पढ़ा रहे हैं, किस डेट को पढ़ा रहे हैं, ये सब लिखने के बाद आप प्रकरण डालेंगे। आज का प्रकरण है Banking, ये कक्षा आठ में दिया गया है। उसके बाद व्याख्या कौशल के घटक, व्याख्या कौशल के आठ घटक होते हैं। पहला है प्रारंभिक कथनों का स्पष्टता से प्रयोग, निष्कर्षात्मक कथनों को स्पष्ट होना चाहिए, भाषा में प्रवाह होना चाहिए, उपयुक्त शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, कथनों में तारतम्यता होना चाहिए, असंबद्ध कथनों की अनुपस्थिति होना चाहिए, विचारों में परस्पर जुड़ने वाले शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, छात्रों के बोध परीक्षण हेतु बीच बीच में पूछे गए प्रश्न होना चाहिए। पहले तो घटक जो है प्रारंभिक कथनों को स्पष्टता से प्रयोग करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बच्चे ऐसा व्याख्या करिए जिससे वो समझ जाएं, ऐसा ना हो कि ना समझे। बच्चों के बीच में आप जो व्याख्या कर रहे हैं उसका निष्कर्ष स्पष्ट निकलना चाहिए, भाषा में प्रवाह होना चाहिए और उपयुक्त शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग करें जिससे बच्चे उसको ना समझ पाए। ये सब घटकों के बाद आप बच्चों से क्वेश्चन करते हैं। इसमें आप क्रम संख्या, छात्राध्यापक के प्रश्न और छात्र छात्रा के प्रश्न का एक खाका खींचते हैं। इसमें सबसे पहले हम व्याख्या करते हैं। बच्चों से हम कहेंगे कि आज हम आपको Banking के बारे में पढ़ाएंगे। पहले आप जान लीजिए कि बैंक में क्या-क्या होता है। तो हम बच्चों को व्याख्या करेंगे कि हम धन जमा करने के लिए बैंक जाते हैं। बैंक हमारे धन को सुरक्षित रखते हैं और उस पर ब्याज भी देते हैं। बैंक का मुख्य कार्य धन जमा करना, निकासी करना तथा नागरिकों को ऋण प्रदान करना होता है। बैंक में धन जमा करने के लिए बैंक में खाता होना आवश्यक होता है। बैंक खाते पांच प्रकार के होते हैं: बचत खाता, चालू खाता, आवर्ती जमा खाता, सावधि जमा खाता और अल्पवयस्क खाता। इतना व्याख्या करने के बाद अब हम इसी व्याख्या से संबंधित प्रश्नों का बच्चों से उत्तर लेने का प्रयास करेंगे। हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि हम बैंक में धन क्यों जमा करते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर बैंक में धन सुरक्षित रहता है तथा जो भी पैसा हम उसमें जमा करते हैं उस पर हमको ब्याज मिलता है। फिर हम दूसरा क्वेश्चन बच्चों से करेंगे कि बैंक में धन जमा करने के लिए क्या होना आवश्यक होता है, तो बच्चे बताएंगे सर बैंक में खाता होना आवश्यक होता है, क्योंकि बिना खाता का आपका पैसा बैंक में नहीं जमा किया जाएगा।
उसके बाद फिर क्वेश्चन करेंगे तीसरा कि खाता कितने प्रकार के होते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर खाता पांच प्रकार के होते हैं। आप उनसे उनका नाम भी पूछ सकते हैं, या तो मन करे तो ना पूछे, क्योंकि एक बार व्याख्या करने के बाद आप कम से कम तीन से चार क्वेश्चन बच्चों से कर सकते हैं। उसके बाद हम फिर एक छोटा सा व्याख्या करते हैं कि बैंक में धन तीन तरीकों से निकाला जाता है, आहरण फार्म से, इसे निकासी फार्म भी कहते हैं, चेक से तथा एटीएम कार्ड से। बैंक में चेक तीन प्रकार के होते हैं, वाहक चेक, आदेशित चेक और रेखांकित चेक। इतना व्याख्या करने के बाद हम बच्चों से पुनः इसी व्याख्या पर आधारित प्रश्नों को करेंगे। बच्चों से हम क्वेश्चन करेंगे धन निकासी कितने तरीकों से की जाती है, तो बच्चे बताएंगे सर तीन तरीकों से की जाती है। फिर हम पूछेंगे कि उनके नाम बताइए, तो बताएंगे सर आहरण फार्म से, इसे निकासी फार्म भी कहते हैं, और एटीएम कार्ड से तथा चेक द्वारा। फिर हम बच्चों से पूछेंगे कि चेक कितने प्रकार के होते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर तीन प्रकार के होते हैं। कहेंगे हम आप उनका नाम बता दीजिए, तो बच्चे बताएंगे सर वाहक चेक, आदेशित चेक और रेखांकित चेक। उसके बाद हम आप निरीक्षण तालिका बनाएंगे, इसमें कौशल के घटक और टैली चिन्ह लिखेंगे। कौशल के आठों घटक को यहाँ पर एक सीरियल से लिख देंगे। टैली चिन्ह में जो निरीक्षक होगा, आपने कितने घटकों का प्रयोग किया है बच्चों के बीच में, उसके लिए जिस जिस घटक का प्रयोग किए रहेंगे उस पर सही का टिक लगाएगा, ठीक। उसके बाद सुझाव आलोचना, इसमें निरीक्षक होता है आपने शिक्षण कार्य कैसा किया है इसके बारे में अपने विचारों को और सुझावों को यहाँ पे व्यक्त करेगा। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हुआ हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ऑनलाइन स्कूल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Vande Mataram.